नमस्कार दोस्तों दोस्तों मेरा नाम नरेंद्र vikram shah है। दोस्तों आज हम बात कर रहे हैं kamjor rahu के क्या लक्षण होते हैं। दोस्तों ऐसे बहुत से लोग होते हैं जिनकी कुंडली नहीं होती, तो दोस्तों आज हम उन लक्षणों के बारे में बात करेंगे जिससे आप जान सकते हैं कि आपका राहु कुंडली में कमज़ोर है या अच्छी स्थिति में है। तो दोस्तों वीडियो को शुरू करते हैं। नमस्कार दोस्तों, दोस्तों प्रोग्राम को शुरू करते हैं। दोस्तों आज हम बात कर रहे हैं kamjor rahu के क्या लक्षण हैं। तो दोस्तों जो वैसे मैं आपको पहले बता चुका हूं पहले एपिसोड में कि राहु क्या है और उसके क्या कार्य हैं। तो दोस्तों आज हम बात करेंगे उनके क्या लक्षण हैं जब राहु कमज़ोर स्थिति में होता है। तो दोस्तों पहला लक्षण, ये बहुत मुख्य और विशेष लक्षण है। दोस्तों जिस भी जातक का राहु खराब होता है उसके हाथों के नाखून झड़ जाते हैं। दोस्तों नाखून पाँव के भी होते हैं और हाथों के भी होते हैं। जो पाँव के नाखून होते हैं वो केतु के उसमें आते हैं और हाथ के नाखून हमेशा राहु के उसमें आता है। अगर आपके नाखून टूट जाए किसी कारण या झड़ रहा हो या किसी कारण भी उसमें कोई खराबी आ रही हो तो दोस्तों समझ लेना कि आपका राहु खराब है। दोस्तों दूसरा कारण होता है अचानक घटनाएं। दोस्तों राहु अचानक घटनाओं का कारक भी है। मान लो कि आपका अच्छा खासा बिजनेस चल रहा हो और अचानक बंद हो जाए तो समझ लेना कि आपका राहु खराब है। ये मान के चलो कि आप अच्छा खासा घर से सफ़र करने के निकले थे या किसी काम से निकले थे, अचानक एक्सीडेंट हो जाए तो समझ लेना कि राहु खराब है। जो भी जीवन में अचानक घटना घट रही है जिसका कोई भी हमें अंदाज़ा नहीं है तो समझ लो कि हमारा राहु खराब है। दोस्तों राहु हमें ऐसी बीमारियां देता है जैसे मान लो कि हम डॉक्टर के पास गए और छोटे मोटे इलाज के लिए गए थे और अचानक बड़ी बीमारी आ जाए तो भी समझ लो कि राहु खराब है। दोस्तों आदमी को अधिक डर लगना शुरू हो जाए, हर बात से घबरा जाए तो समझ लेना कि आपका राहु खराब है। दोस्तों राहु का एक विशेष कमी यह है कि राहु ना हमारे सर का कारक होता है, उसका दिल से कोई संबंध नहीं होता क्योंकि राहु के पास सर ही सर है। दोस्तों जब भी जिस जातक का राहु खराब होता है उसका मन में और मस्तिष्क के कभी संबंध एक हो ही नहीं पाते, यानी कि दिल और दिमाग कभी एक लक्ष्य पे आ ही नहीं पाते। पता नहीं क्या क्या सोचते रहेंगे और क्या क्या अनुमान लगाते रहते हैं, लेकिन किसी भी नतीजे पे नहीं पहुंच पाते। तो आदमी को ऐसा शंका और संदेह बना रहता है। दोस्तों अगर राहु खराब हो तो राहु आदमी को झूठ बोलने की आदत भी देता है। जुआ खेलना, सट्टा खेलना, देखो मैंने कहा था ना अचानक घटना। जुआ क्या होता है कि अचानक ही बहुत धन देता है और अचानक सारा धन छीन लेता है। तो जातक का जब राहु खराब होता है उसको आपको जुआ खेलने की आदत लग जाएगी, सट्टा खेलने की आदत लग जाएगी, शराब पीने की आदत लग जाती है जब राहु खराब होता है।
कोई ना कोई ऐसा कारण होगा जिस कारण आदमी नशे की तरफ जुड़ जाएगा और नशे का आदी हो जाता है जब राहु बहुत खराब होता है। दोस्तों, जब राहु खराब होता है तो आदमी को गाली देने की आदत बन जाती है, या यूं कहें कि उसकी वाणी इतनी कठोर हो जाती है, वो जिससे भी बात करेगा उसका दिल दुखा देगा या कुछ ऐसा बोल देगा कि दूसरा इंसान इतना दुखी या परेशान हो जाएगा जिसकी कोई हद नहीं है। दोस्तों, राहु हमारी ठोड़ी का कारक भी होता है। अगर जिसका राहु खराब होता है उसको ठोड़ी में बड़ी दिक्कत या चोट या कुछ भी हो सकता है। दूसरा, राहु हमारे पेट का कारक भी है, क्योंकि जो काल पुरुष की कुंडली है उसमें राहु का स्थान उसके पेट में यानी कि उदर में है। जब भी राहु बहुत खराब होगा उसको पेट संबंधी बड़ी समस्या आएगी। दूसरा, गठिया का रोग। राहु जब खराब होगा तो गठिया का रोग दे देता है, यानी कि जोड़ों जोड़ों में दर्द होना शुरू हो जाएगा, क्योंकि राहु ना हमारी वायु तत्व से भी जुड़ा हुआ है, यानी कि शरीर में गैसों द्वारा जो भी तकलीफ होगी वो राहु के द्वारा होती है। बड़ी बड़ी बीमारियां हो जाना जिससे आदमी बच ही ना पाए, जैसे कैंसर हो जाना, इसका कारक भी राहु होता है। दोस्तों, अगर राहु खराब होना तो जातक को सांपों से बड़ा खतरा होता है। आप जैसे कोई जंगल में घूम रहे हो या कुछ भी हो, उससे ना जो जहरीले होते हैं ना कीड़े मकोड़े सांप, ये काट सकते हैं जिसका राहु खराब होता है। और दूसरा, दवाइयों से रिएक्शन बहुत होता है ऐसे जातक को जिसका राहु खराब होता है। दोस्तों, ये बहुत मुख्य लक्षण है। जिस भी जातक का राहु खराब होगा ना, उसका काले रंग का कुत्ता मर जाएगा, या कुत्ता घर का कोई भी हो वो मरता रहेगा। जितनी बार आप पालोगे उतनी बार या भाग जाएगा या मर जाएगा। दूसरा कि आपको कुत्ते काट भी सकते हैं। अगर आप बार बार कुत्ते काटते हैं तो समझ लो कि आपका राहु खराब है। दोस्तों, राहु भ्रम का कारक भी होता है। तो दोस्तों, जैसे बार बार मरने के विचार आ जाना या फिर हर किसी में संदेह हो जाना, ऐसा भ्रम पैदा होना कि आप हमेशा कंफ्यूज ही रहेंगे, यही नहीं जान पाएंगे कि ये मेरा अपना है कि पराया है। हर चीज़ से डर, हर चीज़ से घबराहट रहेगी आपको कि क्या सही है क्या नहीं है, आप अनुमान लगा ही नहीं सकते। ये मान के चलो, जैसे कहते हैं ना कि ये है भी कि नहीं है, इसी में आप रह जाओगे, सच को ही नहीं जान पाओगे अगर राहु खराब होता है। दोस्तों, जितना भी इलेक्ट्रॉनिक सामान होता है उसका कारक राहु होता है। अगर आपको मोबाइल की आदत पड़ जाए, क्योंकि इसमें तरंग है, मोबाइल की आदत पड़ जाए, आपको नेट की आदत पड़ जाए, कंप्यूटर की आदत पड़ जाए, तो समझ लो कि राहु खराब है। देखो, सारी दुनिया आज इनके पीछे है, लेकिन अगर आप उससे गलत इस्तेमाल कर रहे हैं, मोबाइल ले रहे हैं लेकिन अच्छे की जगह गलत इस्तेमाल कर रहे हैं, तो समझ लो कि राहु खराब है। या ये कह दे कि आदमी को इतनी आदत पड़ जाती है उस चीज़ की कि उसके बिना वो रह ही नहीं पाता, तो समझ लो कि आपका राहु खराब है। दूसरा दोस्तों, जो राहु होता है वो हमारे ससुराल का कारक भी होता है। अगर आपके ससुराल पक्ष से नहीं बन रही है, उनके द्वारा कोई दिक्कत महसूस हो रही है, तो समझ लो कि आपका राहु खराब है।
दोस्तों, दूसरा राहु होता है हमारे खर्चे का कारक। ये मानकर चलो, जैसे आपको मैं पहले कहा था, जो भी अचानक घटना होती है उसका कारक राहु होता है। जैसे मान लो कि अचानक कहीं एक्सीडेंट हो जाए या कोई फिजिकली दिक्कत आ जाए, वहाँ बहुत पैसा लग जाए, तो समझ लो राहु खराब है। दूसरा, राहु क्या करता है, राहु जैसे आप आराम से नॉर्मल जा रहे थे, किसी से बातचीत दूर थी और झगड़ा हो गया, और झगड़ा इस कदर बढ़ गया कि वाद विवाद होने के कारण कोर्ट कचहरी के चक्कर काटने पड़ जाएं, तो समझ जाओ आपका राहु खराब है। अगर आपका अधिक पैसा कोर्ट कचहरी में लग रहा है या किसी भी कारण और आप वहाँ से निकल ही नहीं पा रहे हैं और धन बहुत हानि हो रही है, तो समझ लो कि आपका राहु खराब है। दूसरा, राहु का बताया गया ना कि भ्रम पैदा करता है। दोस्तों, जब किसी भी जातक को ऐसी बीमारी देता है राहु कि डॉक्टर भी नहीं जान पाते कि इसे बीमारी क्या है, आपका इलाज चलता रहेगा लेकिन डॉक्टर भी कंफ्यूज रहेगा कि इसे दिक्कत क्या है, टेस्ट ठीक आ रहे हैं, या कभी ऐसा होगा बीमारी कुछ होगी, इलाज किसी चीज़ दूसरी चीज़ का हो रहा होगा, तो भी समझ लो कि राहु खराब है। जो मेन बात यह है कि राहु का जातक को पता ही नहीं चलता कि उसे बीमारी किस चीज़ की है या उसे किस चीज़ की बीमारी हो रखी है, डॉक्टर भी नहीं पकड़ सकते अगर राहु आपका खराब है। दोस्तों, राहु कुंडली में वृद्ध अवस्था का कारक है। दोस्तों, जितने भी परिवार में वृद्ध लोग होते हैं, जैसे नाना नानी, आपका दादा दादी, अगर आप उनका सम्मान नहीं करते हैं, अगर आपके उनसे विचार नहीं मिल रहे हैं या उनका सुख नहीं मिल रहा है, तो समझ लो कि आपका राहु खराब है। दोस्तों, जो विशेष गुण है राहु का, वो विशेष गुण ये है दोस्तों, राहु बहुत अहंकार देता है, बहुत घमंड देता है अगर आपका राहु खराब हो तो। दोस्तों, जब राहु खराब होता है तो राहु इंसान के अंदर भ्रम पैदा कर देता है, जैसे अपने आप के बारे में गलत विचार आ जाना, जिस कारण इंसान वीराने में रहता है, जैसे अंधेरे में बैठना, घर के कोने में बैठना, बड़े लोगों से दूर रहना, ये राहु का विशेष गुण है जब कुंडली में राहु खराब होता है। दोस्तों, जब राहु खराब होता है तो जातक का परिवार में कभी तालमेल नहीं बैठ पाता, उनका परिवार से किसी न किसी बात से विवाद चलता रहता है। दोस्तों, ये विशेष गुण है राहु का। अगर खाना खाते हुए आपके खाने में बार बार बाल आ जाए तो समझ लो कि आपका राहु खराब है। जातक को अगर नशे आदि की आदत पड़ जाना, जैसे शराब पीना, सिगरेट पीना या किसी न किसी गलत चीज़ का आदी हो जाना, तो समझ लो कि उसका राहु खराब है। दोस्तों, राहु के कारण आपके जीवन में ऐसी समस्या उत्पन्न हो जाना जिसका पता ही ना चले, तो समझ लो कि राहु खराब है। जैसे मान लो आप काम कर रहे हो और काम में दिक्कत आई और आपको मालूम ही नहीं हो रहा कि ये हो क्यों रहा है, या फिर कोई भी ऐसा कार्य कर रहे हो जो सही होने पे नहीं आ रहा पर गलत क्यों हो रहा है इसका पता ना चले, तो राहु खराब है आपका। दोस्तों, घर की छत गिर जाना या उसमें छेद हो जाना, तो समझ लो कि आपका राहु खराब है। कोई इंसान घर का काम या घर बना रहा हो, अचानक घर में किसी की मृत्यु हो जाए, या घर का काम चल रहा हो, अचानक किसी का एक्सीडेंट हो जाए और घर का काम रुक जाए, तो समझ लेना कि राहु खराब है। दोस्तों, अचानक सारी संपत्तियां बिक जाए या बिकने की नौबत आ जाए, तो समझ लो कि राहु खराब है। दोस्तों, राहु कुंडली में त्वचा का कारक भी होता है। अगर आपकी त्वचा में सफ़ेद दाग पड़ रहे हैं या सफ़ेद निशान आ रहे हैं तो समझ लो कि आपका राहु खराब है।
आपको कोढ़ की बीमारी हो रही है या किसी को कोढ़ की बीमारी हो रखी है तो समझ लो उसका राहु खराब है। दोस्तों, आप इन लक्षणों से जान सकते हैं कि आपका राहु कमज़ोर है कि नहीं है। दोस्तों, अब बात करते हैं इनके उपायों के बारे में। दोस्तों, इसका पहला उपाय है माँ सरस्वती की पूजा आराधना करना। दोस्तों, जो माँ सरस्वती है वो हमारी बुद्धि की और हमारी वाणी की कारक होती है। जब राहु खराब होता है तो हमारी यही चीज़ें खराब हो जाती है, हमारी बुद्धि खराब हो जाती है, जिस कारण हमारे अंदर गंदे गंदे विचार आते हैं, हम गलत गलत सोचते हैं, गलत गलत कार्य करते हैं। जो ज़्यादातर राहु की दशा में या जब राहु खराब हो तो माँ सरस्वती की पूजा पाठ करेंगे तो उसकी बुद्धि ठीक स्थिति में कार्य करती है और उसे हमेशा गायत्री मंत्र का जाप करते रहना चाहिए, इससे बुद्धि का विकास होता है। दूसरा दान है इसका मूली का दान, ये भी विशेष दान है। जातक का जब राहु खराब हो तो उसे मूली का दान करना चाहिए, जैसे मूली के पत्ते काट के उसका दान करें। विशेष उपाय यह है कि घर की साफ सफाई रखें। जब राहु खराब होता है तो घर बड़ा गंदा रहता है और जातक खुद भी गंदा रहता है, उसे अपनी भी खूब सफाई रखनी चाहिए और घर बार की यानी कमरा हो, घर हो, जो भी हो, उसकी काफ़ी सफाई, अच्छी सफाई रखे तो राहु ठीक हो जाता है। दोस्तों, जो घर की छत होती है ना, उसका विशेष ख्याल रखें। अगर उसमें छेद है या कुछ भी दिक्कत आ रही है उसे ठीक कराएं। छत को कभी भी गंदा ना रहने दें, उसे हमेशा साफ रखें और ईंधन का सामान घर छत पे ना रखें, जैसे गैस सिलेंडर कुछ भी हो वो छत पे ना रखें, इससे राहु बिगड़ जाता है। जितना आप छत को साफ रखोगे उतना आपका राहु ठीक हो जाता है। दोस्तों, जो हमारी घर की सीढ़ी होती है, जो उसका नीचे का स्थान होता है, वो भी राहु का स्थान होता है, तो उसका विशेष ख्याल रखें, उसको भी साफ़ सुथरा रखें। दूसरा, जो घर के यानी टॉयलेट है ना जो हमारे, उसका कारक आपका राहु होता है, उस टॉयलेट को हमेशा साफ रखें, साफ सुथरा रखें और हमेशा दक्षिण या पश्चिम दिशा में रखें, क्योंकि टॉयलेट का कारक भी राहु होता है। जो विशेष बात है दोस्तों, राहु जब खराब होता है यानी वो कमज़ोर होता है तो आदमी के मन को बड़ा गंदा कर देता है। गंदे विचार उसके मन में आते हैं, गंदी मतलब जो भी गंदगी, यानी कि टीवी देखेगा, मोबाइल देखेगा, उसमें भी गंदा ही देखेगा, जो कुछ पढ़ेगा तो गंदा ही पढ़ेगा, सोचेगा तो गंदा ही सोचेगा, किसी के बारे में अच्छा नहीं सोच सकता है। तो दोस्तों, जब राहु खराब हो, सबसे पहले बात आध्यात्मिक यानी पूजा पाठ अधिक करे, अच्छी किताबें पढ़े, साफ सुथरा रहे, अच्छे विचार रखे, तो दोस्तों राहु आपका ठीक हो जाता है। और दोस्तों, राहु में क्वालिटी है, ये छीन भी बहुत कुछ लेता है और जब अच्छी स्थिति में आए तो बहुत कुछ दे देता है, क्योंकि अचानक धन देता है, ये अचानक धन छीन भी लेता है। दोस्तों, जो घर में अगर मकड़ी के जाले बन रहे हो तो उसे साफ रखें, उसे ना होने दें और घर के अंदर कोई भी अंधेरा वाला कमरा ना रखें। अगर रखेंगे तो वहाँ राहु का वास होता है, तो इससे भी राहु खराब हो जाता है। दोस्तों, अगर राहु खराब हो तो नीले रंग के कपड़े ना पहने और माता सरस्वती को नीले रंग के पुष्प चढ़ाएं, इससे भी राहु अच्छा होता है और आदमी को कष्ट कम होता है। दोस्तों, खोटा सिक्का अगर आपको कहीं से मिल सके उसे चलते पानी में बहाएं, इससे भी राहु ठीक होता है। दोस्तों, कोयला, दोस्तों ये भी एक उत्तम उपाय है राहु का। बारह कोयले लें, अपने ऊपर से एक एक कोयला घुमाएं और राहु का मंत्र बोलें और चलते पानी में बहाएं, इससे भी राहु ठीक होता है। या अपने वजन के बराबर कोयले लें और चलते पानी में बहाएं, इससे भी राहु ठीक स्थिति में आ जाता है। दोस्तों अगर राहु खराब हो तो चांदी की ठोस गोली हमेशा अपने पास रखें, या यूँ कहें कि चांदी अधिक पहने, चांदी की चैनें पहने, चा, चांदी के ब्रेसलेट पहने, इससे भी राहु ठीक हो जाता है। दोस्तों जो सफाई नहीं करते हमारे वाल्मीकि भाई होते हैं, जो भी जो भी सफाई करता हो, चाहे वाल्मीकि हो या ना हो, जो सफाई करता हो, अगर आप उसको अचार का दान देंगे, इससे भी राहु अच्छी स्थिति में आ जाता है। दोस्तों अगर राहु आपको बहुत ही तंग कर रहा हो, यानी बहुत परेशान कर रहा हो, तो दोस्तों अपने वजन के बराबर जौ लेके चलते पानी में बहाएं, इससे भी राहु ठीक स्थिति में आ जाता है। दोस्तों जब राहु खराब होता है तो जातक को नींद कम आती है, या यूँ कहें कि उसे नींद नहीं आ पाती है, क्योंकि उसको भ्रम लगा रहता है, जैसे कोई उसे देख रहा है, उसे कोई ना कोई डर लगा रहेगा, ऐसी आभास रहेगा जैसे उसको कुछ ना कुछ गलत हो रहा है, यानी उसका कोई दम घुट रहा है या कोई उसका दम घोट रहा है, यानी हमेशा कंफ्यूज रहना। तो ऐसी स्थिति में आदमी क्या करनी चाहिए, जैसे लाल कपड़ा ले, उस पर सौंफ होती है ना, हरे रंग की सौंफ, खाने की सौंफ बांध के अपने तकिए में डाल के उसे सिल दो और उसके ऊपर वो सोए, तो धीरे धीरे करते आपके सब भ्रम कम हो जाने शुरू हो जाएंगे और आपको अच्छी नींद आएगी। दोस्तों अगला उपाय यह है, अपनी आय का कुछ हिस्सा अपनी बहन या बेटी को दो, या फिर जो कन्यादान करते हैं शादी, जो बहुत गरीब लोग हों, जो अपनी बेटी की शादी कर रहे हो, उनकी शादी में मदद करें, इससे राहु बहुत जल्दी ठीक हो जाता है और आपको उत्तम फल मिलता है। दोस्तों राहु होता है हमारे ससुराल पक्ष का। दोस्तों कभी भी ससुराल पक्ष से झगड़ा ना करें, उनसे कभी ना बिगाड़ें, हमेशा उनका आदर करें। दूसरा, कभी भी अपने ससुराल पक्ष से इलेक्ट्रॉनिक सामान ना लें, टीवी टावी जिसमें भी तरंग है, करंट है, ऐसा सामान ना लें, इससे भी राहु खराब हो जाता है। उल्टा अपने ससुराल को चीज़ें दें, इससे आपका राहु ठीक हो जाएगा। दोस्तों कभी भी बिजली का सामान मुफ्त में ना लें, उसका मूल्य जरूर चुकाएं, इससे राहु ठीक रहता है। दोस्तों ये विशेष ध्यान रखने वाली बात है, जिस चीज़ में तम्बाकू हो उसका सेवन ना करें, इससे भी राहु खराब हो जाता है। हमेशा अपने नाखून काट के रखें, साफ सुथरे रहें, इससे भी राहु ठीक रहता है। दोस्तों ये लक्षण और ये उपाय हैं राहु के। दोस्तों आज हमने आपको इसकी छोटी-छोटी जानकारी दी है। दोस्तों अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो इसको लाइक और शेयर ज़रूर करें, और जो नीचे ये घूम रहा है आपसे हाथ जोड़ के विनती है, इसको प्लीज़ इसको दबा देना। और तब तक के लिए दोस्तों जय हिंद, जय भारत।